Hello class, very logical evening, welcome to G quiz. तो यहाँ हम क्या डिस्कस करने वाले हैं? यहाँ हम डिस्कस करने वाले हैं डेली के 20 newspaper current affair questions that will include The Hindu, Indian Express और जो भी पर्टिकुलर डे से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस फ्रेम हो सकते हैं, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हो सकते हैं वो यहाँ पर हम कवर करने वाले हैं। इसके अलावा लास्ट में एक क्वेश्चन होगा आपके लिए जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है और जिसको हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अब बात करते हैं Newspaper रिलेवेंस की। Newspaper ही क्यों? तो Newspaper का रिलेवेंस इस तरह से है आपके एग्जाम में कि जो भी आप क्लास में पढ़ रहे हैं, आपको पढ़ाया जा रहा है, उसका जो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है वो आपको Newspaper में ही देखने को मिलता है। यदि हम आज की बात करें, The Hindu का एक टॉपिक था, एक एडिटोरियल हिंदू में आया था प्रिवेंशन ऑफ एनिमल क्रुएल्टी को लेकर। तो यदि उसके एडिटोरियल को पूरे ध्यान से पढ़ा जाए तो एडिटोरियल में एनवायरमेंटल फैक्ट्स तो थे ही, environmental and wild life facts थे। इसके अलावा उसमें फंडामेंटल राइट्स की बात की गई थी, फंडामेंटल ड्यूटीज, डीपीएसपीज, इन सब की बात की गई थी। तो यदि एक, अ, Newspaper का कोई भी एडिटोरियल आप पढ़ते हैं तो एक वाइड जो एस्पेक्ट है डिफरेंट सब्जेक्ट का वो भी आपको देखने को Newspaper में मिलता है। तो जो काफी जो प्रैक्टिकल रेलेवेंस है वो आपको Newspaper में देखने को मिलेगा। जीके का जो, अ, आप अपना नॉलेज है वो एनहेंस कर सकते हैं Newspaper के माध्यम से। इसके अलावा हम बात करें कि अब जो आपका जीके का जो सीरीज है, ये जो हमने स्टार्ट किया है जी क्विज, इसका आप 100% बेनिफिट किस तरह से ले सकते हैं, इसके लिए एक प्रोसीजर है जो आपको फॉलो करना चाहिए। तो ये जो प्रोसीजर है उसके बारे में बात कर लेते हैं। जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होंगे डेली के Newspaper के वो आपको शेयर कर दिए जाएँगे Telegram ग्रुप पे। Telegram ग्रुप से आप जुड़ सकते हैं, Vidhigya CLAT के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसके थ्रू आप जुड़ सकते हैं। इस तरह के टेम्पलेट्स आपको शेयर कर दिए जाएँगे। The Hindu के लिए ये टेम्पलेट है, Indian Express के लिए ये टेम्पलेट है। ये टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं, थॉरली पढ़ने हैं, उनको एनालाइज करना है और फिर ये क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने के बाद में जो भी आपका स्कोर होता है आपको कमेंट बॉक्स में पिन करना है उसे। यदि ये प्रोसीजर आप फॉलो करते हैं तो, अ, आप डेफिनेटली एक अच्छा स्कोर करने वाले हैं एग्जाम में। एक जो आपका जीके का पॉइंट ऑफ व्यू है, जीके का जो नॉलेज है वो भी एनहेंस होगा और जो भी फैक्ट्स हैं static as well as current वो भी आपके इसमें कवर होने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के आज के क्वेश्चंस के साथ स्टार्ट करते हैं। पहला जो क्वेश्चन है आज का हमारा वो है हमारा World Braille Day is celebrated every year on. तो ये जो आपका होता है वो 4 जनवरी को वर्ल्ड ब्रेल डे सेलिब्रेट किया जाता है। लुई ब्रेल जो इन्वेंटर थे ब्रेल लिपि के, ब्रेल स्क्रिप्ट जो है आपकी, उसके जो फाउंडर, अ, फाउंडर थे, इन्वेंटर थे लुई ब्रेल, उनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है 4 जैन को। इसके लिए ये जो इवेंट है वो सेलिब्रेट किया जाता है वर्ल्ड ब्रे-, अ, ब्रेल डे। ब्रेल क्या होता है? ब्रेल एक, अ, जो है रेज डॉट्स का टाइप का एक फॉर्मेट होता है जो कि विजुअली इंपेयर्ड और जो लो विजन होता है जिन लोगों को, उनको रीड और राइट करने में हेल्प करता है। This is called Braille.
सेकंड जो हमारा क्वेश्चन है, recently election commission started mission 929 in which state? Mission 929 किस स्टेट में स्टार्ट किया गया है इलेक्शन कमीशन के द्वारा? तो ये जो आपका स्टार्ट किया गया है वो त्रिपुरा में स्टार्ट किया गया है। 929 मिशन क्या है इसके बारे में देख लेते हैं। 929 मिशन एक, अ, मिशन है इलेक्शन कमीशन के द्वारा स्टार्ट किया गया है। जो वोटिंग परसेंटेज है त्रिपुरा में उसे बढ़ाने के लिए ये मिशन है। 929 जो पोलिंग बूथ्स हैं उनको मेन, अ, जो है विजिलेंस में रखा जाएगा, जिसमें वोटिंग का क्रा-, जो परसेंटेज है उसको बढ़ाना है और ये वोटिंग परसेंटेज है जो 92% तक ले जाने का टारगेट रखा गया है। त्रिपुरा के बारे में बात करें, त्रिपुरा के सीएम है मानिक साहा और जो गवर्नर है वो है सत्यने-, सत्यदेव नारायण आर्य। त्रिपुरा के बारे में एक फैक्ट है कि त्रिपुरा की जो 3 बाउंड्रीज हैं वो किससे सराउंडेड हैं, वो बांग्लादेश से सराउंडेड है। इकलौता ये जो है स्टेट है इंडिया का जिसकी 3 बाउंड्री जो है किसी अदर कंट्री से सराउंडेड है। थर्ड क्वेश्चन है हमारा, recently India signed a comprehensive migration and mobility partnership agreement with which nation? तो ये जो रिसेंटली, अ, जो हमारे एक्सटर्नल मिनिस्टर हैं एस जयशंकर, उनके द्वारा ये एग्रीमेंट साइन किया गया है। तो ये ऑस्ट्रिया के साथ में ये जो है आपका है एग्रीमेंट साइन किया गया है। 2021 से ये काफी ये समस्या ऑस्ट्रिया में देखने को आ रही थी। 2021 का जो डाटा था उसके अनुसार 600 इलीगल, अ, इलीगल माइग्रेंट्स जो थे ऑस्ट्रिया में पाए गए थे, इंडियन इलीगल माइग्रेंट्स, और ये यही आंकड़ा 2022 में बढ़ करके 18,000 तक पहुँच गया था। 18,000 इंडियन इलीगल, अ, माइग्रेंट्स ऑस्ट्रेलिया में पाए गए थे, जिसके कारण ये बहुत ही मेजर एरिया ऑफ कंसर्न बन गया था ऑस्ट्रिया के लिए। उसके बाद, अ, रिसेंटली जो एक्सटर्नल मिनिस्टर हैं इंडिया के एस जयशंकर और ऑस्ट्रेलिया के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं अलेक्जेंडर सेलेनबर्ग, इनके द्वारा ये एग्रीमेंट, अ, साइन किया गया है, जिसके अंतर्गत आता है कि ये कोई भी इलीगल, इलीगल माइग्रेंट इंडिया का पाया जाता है ऑस्ट्रिया में तो उसको इंडिया डिपोर्ट कर दिया जाएगा वापस। फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, recently in which state Indian Library Congress inaugurated? तो ये जो आपकी इनॉग्रेट हुई है केरला में हुई है। पिनरई विजयन सीएम जो है केरला के, उनके द्वारा ये इनॉग्रेशन किया गया है और इसके अंतर्गत 100 new libraries will establish in Kannur district of Kerala. Kerala के बारे में बात कर लेते हैं। सीएम है यहाँ के पिनराई विजयन, गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान। केरला को गॉड्स ओन कंट्री के नाम से, गॉड्स, गॉड्स ओन लैंड के नाम से भी जाना जाता है। साइलेंट वैली नेशनल पार्क जो है आपका वो भी केरला में ही लोकेटेड है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, आपको केरला के बारे में पता होने चाहिए। फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, recently which country hold the presidency during the first half of 2023 of the council of European Union? जो फर्स्ट हाफ होना, होने वाला है यूरोपियन यूनियन काउंसिल का, उसकी जो प्रेसिडेंसी किसको मिल गई है? तो स्वीडन को ये प्रेसिडेंसी मिली है फॉर फर्स्ट 6 मंथ्स। स्वीडन के बारे में बात करें, स्वीडन का जो कैपिटल है वो है स्टॉकहोम और इसके जो पीएम है वो इल्फ, उल्फ क्रिस्टरसन है।
सिक्स्थ क्वेश्चन है हमारा, recently who uh, who write the book breaking barrier, Tuesday की न्यूज है ये, कल ये बुक लॉन्च हुई है। तो ये किसके द्वारा लिखी गई है? काकी माधव राव, रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर हैं, इनके द्वारा ये बुक लिखी गई है। इसका पूरा नाम है breaking barriers the story of a Dalit chief secretary. तो जो भी डायनेमिक्स होते हैं ग्राउंड लेवल पे सिविल सर्विस में, सिविल सर्वेंट के लिए जो भी परेशानियाँ होती हैं, जो भी अपॉर्चुनिटीज होती हैं, उसके बारे में लिखा गया है इसमें। और जो भी पॉलिसीज में होल्स होते हैं, लूप होल्स होते हैं पॉलिसीज एंड गवर्नेंस में, उसके बारे में इस बुक में बताया गया है। सेवंथ क्वेश्चन है हमारा, prevention of cruelty to animals act introduced in which year. Static question है, जो हिंदू का आर्टिकल था उसी से आया है ये क्वेश्चन। तो इसका जो आंसर है वो है नाइनटीन सिक्सटी। 1960 में ये जो एक्ट है वो पास किया गया था। इसी तरह से वेरियस जो एक्ट्स हैं हमारे एनवायरनमेंट से रिलेटेड जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, उसके बारे में देख लेते हैं। ये एक्ट्स हैं, इनके आपको ईयर और प्रोविजंस आपको याद करने हैं, प्रोविजंस के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो है 1972, water prevention and control of pollution act 1974, ये ईयर्स आपको बहुत अच्छे से याद करने हैं और जो प्रोविजंस हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। Forest conservation act 1980, the air prevention and control of pollution act 1981, environment protection act 1986, bio-, biological diversity act 2002 and forest right act 2006 and NGT act 2010। In act के बारे में आपको पता होना चाहिए, इनके ईयर्स आपको थॉरली याद होने चाहिए। Jallikattu is a traditional event of which state? ये जो इवेंट है जलीकट्टू, ये तमिलनाडु में मनाया जाता है ड्यूरिंग पोंगल। मट्टू पोंगल का जो डे होता है उस दिन ये फेस्टिवल मनाया जाता है। एक बुल होता है उसे ओपन एरिया में छोड़ दिया जाता है और, अ, जो लोग होते हैं उन, अ, उन्हें रैप करना होता है उसका हम्प। ये इस तरह का फेस्टिवल है। ये भी एनिमल क्रुएल्टी के कारण काफी न्यूज में रहता है, बट लोगों के प्रोटेस्ट के कारण एक जो अमेंडमेंट कर दिया गया था, अ, इस एक्ट में, जिसके कारण अभी ये, अ, जो है एनिमल क्रुएल्टी के अंदर नहीं आता है। बट, अ, अभी देखा, देखते हैं इसका क्या होने वाला है। Recently elected president of Brazil Luiz Inacio Lula da Silva belongs to which party? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है वर्कर्स पार्टी। वर्कर्स पार्टी से बिलोंग करते हैं लूला डा सिल्वा। और जो अभी जेर्स बोल-, बोल्सनारो थे, इनसे पहले जो प्रेसिडेंट थे ब्राजील के, वो आपके लिबरल पार्टी से बिलोंग करते थे। ब्राजील के बारे में देख लेते हैं। ब्राजील का जो कैपिटल है वो है ब्राजीलिया। पीएमएस के हैं लूला डा सिल्वा। कॉफी पोर्ट जो है वर्ल्ड का सेंटोस, वो भी ब्राजील में ही लोकेटेड है। और ब्राजील जो आपका है fifth largest country of the world भी है। टेंथ क्वेश्चन है हमारा, twenty second meeting of NTCA took place at. National tiger conservation authority की जो ट्वेंटी सेकंड मीटिंग है वो कहाँ पर हुई है अभी रिसेंटली? ये बांदीपुर नेशनल पार्क में हुई है। बांदीपुर नेशनल पार्क कर्नाटका में लोकेटेड है।
पक्के टाइगर रिजर्व जो है आपका अरुणाचल प्रदेश में लोकेटेड है। कूनो नेशनल पार्क एमपी में और कान्हा नेशनल पार्क भी एमपी में ही लोकेटेड है। बांदी नेशनल पार्क में जो रिसेंटली मीटिंग हुई है एनटीसीए की, इसमें जो कूनो के ऑफिशियल्स हैं, ऑफिशियल्स हैं कूनो नेशनल पार्क के, उन्होंने एक प्रेजेंटेशन दी है कि रि-, अभी जनवरी मंथ में ही 12 और चीते आने वाले हैं साउथ अफ्रीका से कूनो नेशनल पार्क में। That will include 7 males and 5 females. और 2022 में भी सितंबर माह में हमने देखा था कि 8 चीतास जो थे वो नामीबिया से लाए गए थे, जिसमें से 5 फीमेल्स एंड 3 मेल्स थे। ये इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। साइंटिफिक नेम है चीता का एसो, एसिनोनिक्स जुबेंटस, ये भी आपको पता होना चाहिए। इलेवेंथ क्वेश्चन है हमारा, एनटीसीए फॉर्म्ड इन 2005, ये भी एक स्टैटिक इंफॉर्मेशन है। अंडर विच एक्ट, किस एक्ट के अंतर्गत ये स्थापित किया गया था एनटीसीए? तो ये जो आपका स्टैब्लिश किया गया था वो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंतर्गत ही स्टैब्लिश किया गया था। इसके जो चेयरपर्सन होते हैं वो आपके union minister of forest and climate change होते हैं, जो करंटली भूपेंद्र यादव जी हैं। हेडक्वार्टर एनटीसीए का है टू, अ, न्यू दिल्ली में, और इसका फाउंडेशन तो हमने देखा ही 2005 में हुआ था। India has already achieved target of 10% ethanol blending 5 months before the deadline, and now target of 20% ethanol blend-, blending by 2030 has advanced to which year? India recently अभी जो है वो क्लीन एनर्जी की तरफ बढ़ रहा है। 10% इथेनॉल, अ, ब्लेंडिंग का जो टारगेट था वो 5 महीने पहले ही अचीव कर लिया इंडिया ने। 10% इथेनॉल का जो है वो क्वांटिटी अब रहता है, अ, जो आपका पेट्रोलियम होता है उसमें। अब जो ये टारगेट है उसे 20% तक करना है, 20% इथेनॉल ब्लेंडिंग करनी है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स में। तो जो अभी तक टारगेट था वो 2030 था, बट इसको एडवांस कर दिया गया है। तो ये पूछ रहा है कब तक के लिए एडवांस कर दिया है, तो ये 2025 का जो टारगेट है वो न्यू टारगेट है वो सेट कर दिया गया है। This will be a new target for 20% ethanol blending. Thirteenth question है हमारा, to how many NRIs will the Pravasi Bharatiya Samman awarded on this Pravasi Bharatiya Divas? Pravasi Bharatiya Divas 9 जनवरी को बनाया जाता है आपका, इंदौर में इस साल होने वाला है इसका आयोजन। तो कितने लोगों को ये अवार्ड मिलने वाला है, भारतीय, अ, प्रवासी भारतीय सम्मान मिलने वाला है? तो आपके 27 एनआरआईज हैं, उनको ये जो अवार्ड है वो दिया जाने वाला है। प्रवासी भारतीय दिवस हमने देखा 9 जनवरी और इंदौर में इसका इवेंट होने वाला है। फोर्टीन क्वेश्चन है हमारा, who has been invited as the chief guest for Pravasi Bharatiya Divas 2023? तो गुयाना के जो प्रेसिडेंट हैं मोहम्मद इरफान अली, ये आपके चीफ गेस्ट होने वाले हैं प्रवासी भारतीय दिवस 2023 के। ये जो पहला ऑप्शन देख रहे हैं आप, इजिप्ट के प्रेसिडेंट हैं अब्देल फताह अल सीसी, ये आपके रिपब्लिक डे के जो चीफ गेस्ट है वो होने वाले हैं।
गुआना के बारे में देख लेते हैं। गुआना का जो कैपिटल है वो है George Town, south of South American country है ये। जॉर्ज टाउन का कैपिटल है। पीएमएस के मार्क फिलिप्स और प्रेसिडेंट है मोहम्मद इरफान अली, जो कि चीफ गेस्ट होने वाले हैं प्रवासी भारतीय दिवस के। फिफ्टींथ क्वेश्चन है हमारा, रिसेंटली संविधान उद्यान constitution park inaugurated by president Draupadi Murmu at. तो ये कहाँ पर, अ, इनॉग्रेट किया गया है? तो ये जयपुर में इनॉग्रेट किया गया है प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी द्वारा। इसकी राजस्थान की बात कर लेते हैं। राजस्थान के जो सीएम है करंट में वो है अशोक गहलोत, गवर्नर है कलराज मिश्र, और ये लार्जेस्ट स्टेट है इंडिया का इन टर्म्स ऑफ एरिया। और इन टर्म्स ऑफ पॉपुलेशन की बात करें तो यूपी जो है आपका लार्जेस्ट स्टेट है of India in terms of population. Sixteenth question है हमारे, recently who became the first women army officer to deployed at Siachen Kumar post. Siachen के कुमार पोस्ट में recently first women army officer को डिप्लॉय किया गया है। तो एक कैप्टन शिवा चौहान जो है इन्हें डिप्लॉय किया गया है सियाचिन के कुमार पोस्ट पर। ये है आपकी शिवा चौहान, कैप्टन शिवा चौहान, जिन्हें अपॉइंट, अ, डिप्लॉय किया गया है। सेवनटीन्थ क्वेश्चन है हमारे, recently who has been appointed as the executive director of Indian Overseas Bank. Indian Overseas Bank का एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर किसे अपॉइंट किया गया है? तो संजय मुदालियार। संजय मुदालियार इसका सही आंसर है। संजय मुदालियार को ही एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है इंडियन ओवरसीज बैंक का। इंडियन ओवरसीज बैंक के बारे में बात करते हैं, इसका फाउंडेशन हुआ था 1937 में, हेडक्वार्टर इसका है चेन्नई, और इसका जो नेशनलाइजेशन हुआ था 1969 में हुआ था। नेशनलाइजेशन ऑफ बैंक्स के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। नेशनलाइजेशन ऑफ बैंक्स जो हुआ है अभी तक दो बार हुआ है, 1969 में और 1980 में। 1969 में 14 बैंक्स का नेशनलाइजेशन किया गया था, जिसमें से इंडियन ओवरसीज भी बैंक जो था वो भी इसी में आता है। और 1980 में आपका 8 बैंक्स का नेशनलाइजेशन किया गया था। तो ये 22 नेशनलाइज बैंक्स होते हैं, बट करेंटली जो है वो 12 नेशनलाइज बैंक्स हैं इंडिया में। काफी मर्जर देखने को मिले थे रिसेंटली, जो ये मर्जर्स हुए थे उसके बाद जो नेशनलाइज बैंक की संख्या हो गई है वो 22 है अभी प्रेजेंट कंडीशन में। एटीन्थ क्वेश्चन है हमारा, recently who became the national chess champion at Indira Gandhi stadium New Delhi. Current की न्यूज है, ये आज की, अ, ही न्यूज है। कार्तिक वेंकटरमन जो है वो करंट नेशनल, अ, चे-, चेस चैंपियन बन गए हैं। ये देख सकते हैं आप, ये जो है कार्तिक वेंकटरमन है। फाइट की बात कर लें, इंटरनेशनल चेस फेडरेशन जो होता है इसका फाउंडेशन हुआ था 1924 में, हेडक्वार्टर इसका लुसान स्विट्जरलैंड में। ऑल इंडिया चेस फेडरेशन जो इंडिया का चेस फेडरेशन है इसका फाउंडेशन हुआ था 1951 में, प्रेसिडेंट इसके हैं संजय कपूर।
नाइनटीन क्वेश्चन है, recently election commission appointed Maithili Thakur as a state icon of which state? Election commission ने मैथिली ठाकुर जो फोक सिंगर हैं उन्हें स्टेट आइकन बना दिया है बिहार का। बिहार का स्टेट आइकन बना दिया गया है इलेक्शन, अ, कमीशन ने। ये है आपकी मैथिली ठाकुर, जिनको ये जो लेटर है इलेक्शन कमीशन का जिसमें इनको अपॉइंट किया गया है as state icon of Bihar. Bihar के बारे में बात कर लें, बिहार के जो सीएम है वो है नीतीश कुमार, डिप्टी सीएम है तेजस्वी यादव और गवर्नर जो है बिहार के वो है फागू चौहान। ट्वेंटियथ क्वेश्चन है, defence minister Rajnath Singh inaugurated Siyom bridge in which state? किस स्टेट में राजस्थान, अ, राजनाथ सिंह जो है उन्होंने ये जो सियोम ब्रिज है उसका इनॉग्रेशन किया है? तो ये जो है आपका अरुणाचल प्रदेश, अ, में इसका इनॉग्रेशन किया गया है। अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो इसके जो कैपिटल है वो है ईटानगर, सीएम है पे-, पेमा खांडू, गवर्नर है अरुणाचल प्रदेश के बी डी मिश्रा जी। और ये जो स्टेट है आपका अरुणाचल प्रदेश वो ईस्टर्न मोस्ट स्टेट है इंडिया का, ये भी आपको पता होना चाहिए। कल के क्वेश्चन की बात करें, कल का क्वेश्चन था हमारा recently border dispute between Maharashtra and Karnataka arises due to which region? तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका बेलगावी। 1956 से ही ये डिस्प्यूट देखने को मिलता आ रहा है कर्नाटक और महाराष्ट्र के बीच में। 1956 के स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट में बेलगावी जो रीजन था, जिसको बेलगाम के नाम से भी जाना जाता है, इसे, अ, मैसूर रीजन को कर्नाटक रीजन को दे दिया गया था। बट मराठी जो लोग थे, महाराष्ट्र के जो लोग थे, उनका कहना था कि काफी मराठी स्पीकिंग पीपल जो है वो बेलगावी में रहती है, इसलिए इसे महाराष्ट्र का पार्ट होना चाहिए। बट, अ, फिर एक महाजन कमीशन थी, वो स्टेब्लिश की गई थी अक्टूबर 1966 में। उन्होंने जो अपनी रिकमेंडेशन दी थी वो ये थी कि, अ, बेलगावी को कर्नाटक का ही पार्ट होना चाहिए। बट, अ, महाराष्ट्र ने ये, अ, जो रिकमेंडेशन थी वो रिजेक्ट कर दी और 2004 में वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ मूव कर गए थे और तब से ये डिस्प्यूट चल रहा है। तो ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। कल के लिए क्वेश्चन है आपके लिए, recently Nijat campaign of which state received IACP award 2022। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। ज्यादा से ज्यादा जो भी आप, अ, इसके बारे में जानते हैं उसके बा-, उसको आपको लिखना है कमेंट बॉक्स में। तब तक पढ़ते रहिए, enjoy your studies and stay tuned with Vidhigya.